एक बार शिष्य ने गुरु से पूछा, अगर किस्मत पहले ही लिखी जा चुकी हो तो फिर कोशिश करने से क्या मिलेगा? तो गुरुदेव ने कहा, क्या पता किस्मत में यही लिखा हो कि कोशिश करने से ही मिलेगा। इसलिए हमेशा कर्म के प्रति लगन रखिए। नमस्कार, मैं हूं मोहित Kamal shrimali, आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज के राशिफल यानी कि 24 जुलाई के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही मैं उन सभी को बधाई एवं शुभकामनाएं देना चाहूंगा जिनका आज जन्मदिन है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। तो आज तारीख 24 जुलाई 2021 है और दिन शनिवार का है। आज के विशेष उपाय में ग्रहों की युति से कौन-कौन से व्यवसाय हो सकते हैं, इस एपिसोड के अंत में आपको बतलाऊंगा। तो पंचांग की बात करते हुए आगे बढ़ते हैं तो संवत 2078 का आषाढ़ शुक्ल पक्ष चल रहा है। पूर्णिमा तिथि है सुबह आठ बज के छह मिनट तक, जिसके बाद में तिथि टूटेगी और द्वितीय तिथि आरंभ होगी। उत्तराषाढ़ा नक्षत्र आज के दिन बारह बज के उनचालीस मिनट तक सुबह के रहेगा, जिसके बाद में श्रवण नक्षत्र का आरंभ हो जाएगा। और चंद्रमा की अगर बात करेंगे तो मकर राशि में आज पूरे दिन चंद्रमा रहने वाला है। अब बात करेंगे राहु काल की, तो सुबह नौ बजे से लेके साढ़े दस बजे तक ये जो सीमा अवधि है डेढ़ घंटे की, इसके अंदर राहु काल होगा। इसमें कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता। पर यहीं पे ध्यान रखिएगा क्योंकि देवशयनी एकादशी हो चुकी है और अगले चार महीने तक कोई भी मांगलिक कार्य के लिए, कोई भी बड़ी खरीद के लिए शुभ मुहूर्त नहीं होंगे। तो इसके लिए कोई बड़ी आपको परचेज करनी है तो उसको थोड़े समय के लिए रोके रखिएगा। पर शुभ चौगड़िया मुहूर्त जिसे बोला जाता है, कोई भी छोटा मोटा जो आपको काम करना है तो उनके लिए शुभ चौगड़िया मुहूर्त अभी भी इस्तेमाल किया जाएगा। तो वो है सुबह छः बज के तीन मिनट से सात बज के तैंतीस मिनट तक और फिर दोपहर में एक बज के तैंतीस मिनट से चार बज के तैंतीस मिनट तक। वहीं पे दक्षिण और पश्चिम दिशा में अगर आप यात्रा करने वाले हैं तो यह आपके लिए शुभ रहेगा। पर पूर्व दिशा में अगर आप यात्रा कर रहे हैं तो यहाँ पे दिशा शूल होगा और दिशाशूल दोष का परिहार करना चाहते हैं तो उड़द का आपको उपयोग करना होगा। इसके बाद में बात आएगी सूर्यकालीन कुंडली में आज राजयोगों की। तो आज सूर्यकालीन कुंडली में आश्रय योग, शश योग, सुनफा योग, अधम योग, उभयचर योग, पर्वत योग, काहल योग, शंख योग और पुष्कल योग, इनका साथ मिलेगा। जब राजयोगों की बात करते हैं तो अक्सर लोग बोलते हैं कि राजयोग है क्या, और हम हर रोज इस राशिफल में आपको बताते हैं कि राजयोग क्या है। और अभी कुछ थोड़े टाइम पहले ही मैंने आपको राजयोगों के बारे में बताया भी था कि अगर आपकी कुंडली में आपको पता करना है तो आप कैसे पता कर सकते हैं। अगर उसके बाद में भी आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए है तो राजयोग जन्म पत्रिका अपने खुद के लिए मंगवाइए और अपने परिवार के लिए मंगवाइए।
तो उसके अंदर आप सभी की कुंडली पूरी उसमें आएगी और उसके साथ में राजयोगों का संक्षिप्त विवरण आएगा कि कौन सा राजयोग क्या होता है, कब बनता है, आपकी कुंडली में उसकी दशा कब शुरू होगी। तो उसके ऊपर पूरी जानकारी जो है इस नंबर पे आपको मिल सकती है। इसके बाद में बात आती है लाख रुपए की। तो शहर में और गांवों में आपने देहाती कहावत ये ज़रूर सुनी होगी। बहुत सी ऐसी कहावतें होती है जो कि दिल करता है कहीं डायरी में लिख लिया जाए, पर ऐसी कहावत के बहुत सारे मतलब निकलते हैं। तो आज जो कहावत आपको बता रहा हूं वो है, राम मिलाए जोड़ी, एक आन्हर एक कौड़ी। इंसान जैसा होता है उसको दोस्त और जीवन साथी भी वैसा ही मिलता है, अगर कुछ प्रतिशत लोगों को बात आप छोड़ दें तो। अगर कोई व्यक्ति बुरा होता है तो उसका दोस्त भी बुरा ही होगा, तो उनकी कंपनी भी बुरी ही होगी, या उसे कोई बुरी जीवन साथी मिल सकती है। तब बड़े बुजुर्ग इस कहावत को अक्सर कहते हैं, जब भी किसी को कुछ गलत करता हुआ देखते हैं तो ये कहावत ज़रूर बोलते हैं। तो आइए अब बात करते हैं आज के राशिफल की, और उसमें सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। तो मेष राशि के लिए राशि भाव से टेंथ हाउस में चंद्रमा स्थित है, विपत तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 33 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन मिल करके आपके लिए 67% पॉजिटिविटी की बन जाती है, पर ध्यान रखिएगा टेंथ हाउस के अंदर चंद्रमा आपको पॉजिटिव इफेक्ट्स देता है। तो यहाँ पे कोई भी काम करना है जिसमें भी आपको बहुत ज़्यादा हिम्मत चाहिए, कोई ऐसा काम है जिसको करने में आपको संकोच हो रहा है, डर लग रहा है, या तो फिर मम्मी पापा से, अपने माता पिता से, अपने चाचा चाची से, ताऊजी ताई जी से कोई परमिशन लेनी है, तो उसके लिए बस साहस कीजिए और चले जाइए। जो भी काम है उसके अंदर पॉजिटिव रिजल्ट ज़रूर मिलेगा, पॉजिटिव रिस्पॉन्स आपको आज पूरा मिलेगा। बिजनेस की बात करें या नौकरी की बात करें, दोनों ही तरफ आज सक्सेस की तरफ आप अपने कदम बढ़ाएंगे। चाहे बिजनेसमैन की बात करते हैं तो अच्छी डील्स होंगी, अच्छे प्रॉफिट मार्जिन्स पे आज काम कर पाएंगे। कोई ऐसा क्लाइंट आएगा जिसकी बहुत बड़ी डिमांड होगी, उसको आप पूरा करेंगे और अच्छा खासा मुनाफा कमा के फिर से घर पहुंचेंगे। यहीं पे नौकरी वालों की बात करें तो आज कुछ ऐसा आप करेंगे, चाहे अपने बॉस हुए, आपके बॉस आपके ऊपर बहुत हावी हो रहे थे, तो आज कुछ ऐसा करके दिखाएंगे कि वो अपने आप बैकफुट पे आ जाएंगे, आपका अप्रिशिएट करेंगे, आपके एफर्ट्स को, आप जो काम कर रहे हैं, आपका जो हार्डवर्क है उसे अप्रिशिएट करेंगे। इसके बाद में अगर बात करें घर के सुख की, तो दाम्पत्य सुख में, पारिवारिक सुख में और उसके साथ में सांसारिक सुख में, तीनों ही तरफ आज के दिन आपको 100% आज के दिन पॉजिटिविटी मिलेगी। आज सेल्फ कॉन्फिडेंस से भरे रहेंगे और इसी के साथ में दिन को और बेहतर बनाने के लिए क्रीम कलर का इस्तेमाल कीजिएगा। शुभ अंक आज आपके लिए रहेगा नंबर 3। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लिए राशि भाव से नाइन्थ हाउस में चंद्रमा है, अधिमित्र तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 34 डॉट्स है। सिचुएशन मिलके 100% पॉजिटिविटी की बनती है, पर यहां पे ध्यान रखने की जरूरत है आज के दिन गवर्नमेंट से या तो फिर गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स जो हैं उन डिपार्टमेंट से आप झगड़ने की कोशिश मत कीजिएगा, उनके साथ में कोई भी बात जो कर रहे हैं रिटर्न मत कीजिएगा, आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा।
चाहे आज 100% आपको सपोर्ट ज़रूर मिल रहा है, तो जिस तरफ आप जाएंगे प्यार से बात करेंगे वहां पे काम निकल जाएंगे, पर कुछ भी रिटर्न में दिया, कोई कमिटमेंट दिया तो वहां पे आप फंस सकते हैं। आज लोग आपके खुद के घर वाले आपको डराने की कोशिश करेंगे, आपके ऊपर दबाव बनाने की कोशिश करेंगे, तो उन चीज़ों से बच करके रहिएगा। हाँ, थोड़ा आलस ज़रूर रहेगा आज के दिन में, कमज़ोरी महसूस होगी, पर ऐसा कुछ भी नहीं है जिससे बहुत ही ज़्यादा आपको घबराने की ज़रूरत हो। हेल्थ की बात करें तो कोई चिंता की बात नहीं है, आराम से आज का दिन आपका बीतने वाला है। कोई यात्रा करने वाले हैं तो यात्रा भी आज आपके लिए सुखद होगी। शुभ रंग आज आपके लिए रहेगा नेवी कलर, शुभ अंक रहेगा नंबर सिक्स। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। तो मिथुन राशि के लिए राशि भाव से एट्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ है और अष्टक वर्ग में सिर्फ थर्टी डॉट्स हैं। तो ये सिचुएशन मिलकर के आपके लिए सिर्फ और सिर्फ थर्टी थ्री परसेंट पॉजिटिविटी की बन रही है। यहाँ पे जो बुरा हो सकता है आज के दिन बहुत ही ज़्यादा चांसेस हैं कि वो हो, पर जो थर्टी थ्री परसेंट की मार्जिन आपको बचाने के लिए है उस चीज़ को समझिएगा। मेरा यहाँ पे इरादा आपको डराने का नहीं है, आपको ना ही ये बोलने का है कि दिन खराब जाएगा, पर जो है सामने उससे बचने के तरीके बता रहा हूं। सबसे पहले इरिटेशन होगी और गुस्सा आएगा। ये जो गुस्सा है इसको दबा करके रखिएगा, अपने काम में दिखाइएगा, ज़्यादा बेहतर रहेगा। घर वालों से परेशान हो सकते हैं, बार-बार वो टॉन्ट कसते हैं आप पे, वो बार-बार कुछ ऐसी चीज़ें बोलते हैं जिससे कि आपको आघात होता है। तो इन चीज़ों को समझ करके चलिएगा कि वो कुछ ना कुछ ऐसा चाहते हैं जो आप बदलें अपने अंदर, इस बात का ध्यान रखिएगा। चाहे बिजनेस की बात करें या नौकरी की बात करें, आज दोनों ही तरफ आपको टॉर्चर देखने को मिल सकता है सीनियर से और क्लाइंट से। तो थोड़ा यहाँ पे अपने आप को पेशेंट रखें, प्यार से बात करें, अपने आप सामने वाला पिघल करके अपनी जो भी प्रॉब्लम है उसको आपके सामने बयां करेगा और जो भी प्रॉब्लम है उसको सॉल्व आउट करने की कोशिश करेगा। हेल्थ के मामले में अगर बात करेंगे तो आज पेट को लेकर के गड़बड़ी देखने को मिल सकती है। वहीं पे नर्व्स के अंदर भी आज आपको बहुत ही ज़्यादा पेन हो सकता है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए शुभ रंग जो है वो रहेगा आज आपके लिए पर्पल, शुभ अंक रहेगा नंबर वन। अब बात करते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि के लिए राशि भाव से सेवेंथ हाउस में चंद्रमा स्थित है, संपत तारा का आज साथ मिल रहा है और अष्टक वर्ग में 23 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन मिलके चार चांद लगने वाली है। दिन के 100% सपोर्ट मिल रहा है और वहीं पे आज पूरे दिन पॉजिटिव आपके आसपास में आपको घूमता नजर आएगा। सबसे पहले खाने पीने की बात करूं तो खाने पीने में आज कहीं पे भी ऐसा नहीं महसूस होगा कि ये करना था और हो नहीं पाया। जिस चीज़ पे हाथ रखेंगे वो चीज़ आज आपकी होगी। कहीं पे यात्रा करना चाहते हैं फैमिली के साथ में तो आराम से कीजिएगा, बहुत ही अच्छा टाइम स्पेंड करके वापस आएंगे। अगर एक रोमांटिक गेटवे पे जाना चाहते हैं तो वो भी आज आपको पूरी तरीके से सेटिस्फाई करेगा, आप दोनों के कनेक्शन को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेगा। सम्मान और मान प्रतिष्ठा में आज भारी वृद्धि देखने को मिल सकती है, चाहे हम ऑफिस की बात करें या तो फिर बिजनेस के अंदर बात करें। जो आपके कलीग्स हैं या तो फिर जो आपके साथ में बिजनेस ओनर्स हैं, आपके पार्टनर्स हैं, वो सब आपको अप्रिशिएट करेंगे।
नई गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो वहां पे मैं आपको ज़रूर रोकूंगा, जब तक देवशयनी एकादशी के बाद में जो ये चार महीने का है इस पीरियड में मत खरीदिएगा, क्योंकि इसको हम बुरा मुहूर्त मानते हैं। इसमें कोई भी चीज़ ली हुई आपको अच्छे से रिटर्न नहीं दे पाती, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। यहीं पे कोई भी प्रॉपर्टी है तो उससे आज रेंट इनकम आ सकती है, और या तो फिर कोई ऐसी प्रॉपर्टी है जिसको रेंट पे चढ़ाना चाहते थे तो वो आज चढ़ सकती है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए शुभ रंग जो है वो आज आपको और ब्राइट करने के लिए, आपके दिन को और ज़्यादा बेहतर करने के लिए पिंक कलर होगा। वहीं पे शुभ अंक भी आज आपके लिए नंबर फोर है। अब बात करते हैं यहाँ पे सिंह राशि की। सिंह राशि के लिए राशि भाव से सिक्स हाउस में चंद्रमा है, जन्म तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में ट्वेंटी फाइव डॉट्स है। ओवरऑल सिचुएशन मिलकर सिक्सटी सेवन परसेंट पॉजिटिविटी की तरफ आपको लेके जाती है। सबसे पहले यहाँ से फायदे आज बहुत होंगे, नुकसान बहुत कम। यहाँ पे नुकसान के तौर पे मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ, ऑपोजिट सेक्स वाले जो हैं, लड़के हो तो लड़की, लड़की हो तो लड़के, तो यहाँ पे बच कर के रहना। कोई भी चीज़ ऐसे एक्शन मत लीजिएगा जो कि आपके रिलेशन को खराब कर सकते हैं। हड़बड़ाहट में आकर के डिसीजंस मत लीजिएगा। पर वहीं पे बिजनेस को लेके या तो फिर जॉब को लेकर के अपने पर्सनल लाइफ में अगर आप कोई भी बड़ा डिसीजन लेना चाहते हैं, बड़े चेंजेस करना चाहते हैं, तो बहुत ही अच्छा दिन है शुरुआत करने के लिए। यहीं पे बिजनेस ओनर्स हुए उनको बहुत ही अच्छा धन लाभ देखने को मिलेगा। और वहीं पे जॉब जो कर रहे हैं, जॉब करने वालों के लिए यहाँ पे जो कलीग्स हैं, बॉसेस हैं, या तो फिर ऐसे दूसरे बिजनेस ओनर्स हैं जो चाहते हैं कि आप गिर जाएं, तो वो आज अपने आप अपना रास्ता छोड़ देंगे, आपके रास्ते से हट जाएंगे। सौभाग्यशाली दिन है आज आपके लिए, इस बात का पूरे तरीके से फायदा उठाने की कोशिश कीजिएगा। आज शुभ रंग आपके लिए रेड रहने वाला है, अपने आप को और वाइब्रेंट बनाने के लिए और एनर्जेटिक दिखाने के लिए। शुभ अंक आज आपके लिए रहेगा नंबर टू। अब बात करते हैं कन्या राशि की। तो कन्या राशि के लिए राशि भाव से आज के दिन फिफ्थ हाउस में चंद्रमा है, वध तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन मिलकर सिर्फ और सिर्फ 45% जस्ट अबव द मार्जिन, जिसे मैं बोलता हूं पासिंग मार्क्स, वो मिल रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आज मानसिक परेशानियां बहुत होगी, बहुत सारी चिंताएं जो हैं वो दिमाग में घूम रही होंगी, एक भंवर घूम रहा है जिसमें आप फंसे हुए हो। अपने आप को 45% जो सपोर्ट है वो उस चीज़ से बाहर निकालने का है, तो उस चीज़ को समझिएगा और अपने आप को समझाने की कोशिश कीजिए कि जो है वो टेम्पररी है, क्योंकि चौपन घंटे के बाद में जैसे ही ये जाएगा आपका कुंभ राशि में, तब दिन अपने आप शुभ हो जाएगा और उसके बाद में अगले चार दिन लगातार शुभ मिलेंगे। आज अगर घर में बच्चे हैं तो उनकी बीमारी को लेकर के परेशानी हो सकती है, उनकी हेल्थ को लेकर के आप घबरा सकते हैं। जो जॉब कर रहे हैं उनको भी आज के दिन बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखना है अपने आप के इन्वेस्टमेंट्स को लेके, चाहे ईपीएफ है तो ईपीएफ के अंदर या तो फिर आपको स्टॉक्स मिलते हैं कंपनी से, तो उन चीज़ों पे बहुत ही ज़्यादा अच्छे से पैनी निगाह रखिएगा, संभल करके रहिएगा। ये एक सुझाव है आपके लिए। बिजनेस ओनर्स के लिए आज के दिन मैं एक ही चीज़ बोलूँगा कि कोई भी डील जो आप लॉक करना चाहते हैं तो उसके लिए रुक जाइए।
हो सकता है जो आज आप ट्रेड कर रहे हैं या जो आज आप डील लॉक कर रहे हैं, कल अचानक से जिस भी चीज़ में आप व्यापार करते हैं उसके रेट्स बढ़ जाएं तो फिर आपको घाटा उठाना पड़ सकता है। इस बात का ध्यान रखिएगा। फिजूल खर्ची करते हुए आज आप सबके सब नजर आएंगे, इस बात का खास ख्याल रखें कि रुपए आते बहुत मेहनत से हैं पर जाते बहुत आसानी से हैं, तो जिसके हाथ में ठहर जाए तो वही जीत में रहता है। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए शुभ रंग जो है वो ब्लू इस्तेमाल कीजिएगा, बहुत ही ज़्यादा लकी साबित हो सकता है आपके लिए। शुभ अंक आज आपके लिए रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं तुला राशि की। तुला राशि के लिए राशि भाव से यहाँ पे फोर्थ हाउस में चंद्रमा स्थित है। अष्टक वर्ग में 29 डॉट्स हैं, पर नक्षत्र तारा आज अधिमित्र का मिल रहा है, तो ओवरऑल 67% ये आपको पॉजिटिविटी की तरफ आपको लेके जा रहा है। सबसे पहले हेल्थ में आज के दिन समय पर खाना खा लीजिएगा, जो भी काम है वो बाद में टाल लीजिए। सबसे पहले खुद पे फोकस कीजिएगा, क्योंकि हेल्थ को लेकर के आज परेशानियां आपको देखने को मिल सकती है, खास करके गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स हुई या तो फिर सिर्फ भूखे रह गए तो एनर्जी पूरी डाउन हो सकती है, चक्कर आने की प्रॉब्लम आपको देखने को मिल सकती है। कोई भी प्लानिंग कर रखें, चाहे बिजनेस में या तो फिर आप जॉब करते हैं तो आपको बिजनेस प्लान जो बनाने को बोला गया वहां पे आज जो भी करेंगे बहुत प्रॉब्लम्स फेस करेंगे, बहुत ऐसी चीज़ें हैं जो आपको पता नहीं होगी, अब आपको उजागर होंगी धीरे धीरे। तो उसको लर्निंग कर्व मान करके चलिए, अपने आप को उसमें फेलियर मत मानिएगा, अपने आप को हारा हुआ मत मानिएगा। आज किसी भी इंसान से बात करने जाएंगे तो ऐसा लगेगा कि वो इतना रूखे तरीके से आपसे क्यों बात कर रहा है। तो इन चीज़ों का थोड़ा ध्यान रखना है कि ये चीज़ें जो है ये टेम्पररी है, ये अपने आप प्रॉब्लम सॉल्व आउट हो जाएंगी धीरे धीरे। पर आज किसी से भी झगड़ा करते हुए दो बार सोचिएगा, ना ही सिर्फ आपको चोट लग सकती है, आपके साथ में चोरी भी हो सकती है, आपके वाहन को खराब भी कर सकती है। इस बात का ध्यान रखिएगा खास तौर पे। अपने आप को वाइब्रेंट दिखाइए, अपने आप को हैप्पी बनाने के लिए आज आप येलो कलर का इस्तेमाल कीजिएगा और यहीं पे आपको और सपोर्ट देने के लिए शुभ अंक जो है वो रहेगा आज नंबर वन। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि के लिए राशि भाव से थर्ड हाउस में चंद्रमा स्थित है, विपत तारा का साथ है, अष्टक वर्ग में थर्टी फाइव डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन मिलकर फिर से यहाँ पे सिक्सटी सेवन परसेंट आपके सपोर्ट में खड़ी है। सबसे पहले यहाँ पे आपको धन संपत्ति में लाभ देखने को मिलेगा। अच्छे कपड़े या ज्वेलरी आज खरीदेंगे। हो सकता है कि अपनी वाइफ के लिए खरीद रहे हैं, अपनी माता जी के लिए खरीद रहे हैं, या तो फिर अपनी कोई क्लोज फ्रेंड है तो उनके लिए छोटी सी ज्वेलरी भी खरीद लिए तो आज बहुत ही ज़्यादा आप पे प्यार बरसने वाला है। यहीं पे जो भी आप अगर पब्लिक फिगर हैं, पॉलिटिशियन हैं, स्पीकर हैं, पोएट हैं, राइटर हैं, या तो फिर ऑन स्टेज आप स्टैंड अप कॉमेडी करते हैं, तो यहाँ पे आज आपको अपनी परफॉर्मेंस में बहुत ही अच्छी वृद्धि देखने को मिलेगी, बहुत ही अच्छा इंक्लाइन देखने को मिलेगा और वहीं पे ऑडियंस जो है वो भी बहुत अच्छे से आपको रिस्पॉन्स करेगी। पर आज के दिन शत्रुओं से आपको घबराने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत समय बाद में मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि शत्रु जो हैं, आपके विरोधी जो हैं, उनसे आज घबराएंगे नहीं आप।
सेल्फ कॉन्फिडेंस से भरे रहेंगे, अपने आप वो देख करके आपको डर के दो कदम पीछे हट जाएंगे। यहाँ पे ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हैप्पी न्यूज़ हो सकती है। पर इमोशनल भी आज के दिन आप बहुत ज़्यादा रहेंगे। अपने आप को स्टेबल करने के लिए, अपने आप को कॉन्फिडेंस को और बूस्ट करने के लिए ब्लू कलर का इस्तेमाल कीजिएगा। शुभ अंक जो है वो रहेगा आज आपके लिए नंबर सिक्स। अब बात करते हैं धनु राशि की। तो धनु राशि के लिए राशि भाव से आज सेकंड हाउस में चंद्रमा है, प्रत्यारी तारा का साथ है और वहीं पर अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन मिलकर के आज आपके लिए बन रही है 45% सपोर्ट की। यहाँ पे कोई भी नया काम करना चाहते हैं तो दो बार सोच लीजिएगा, पहले अपने फाइनेंसेस को, उसके बाद में अपने प्लान को, क्योंकि आज प्रॉब्लम्स आपके पास में ज़्यादा आएंगी, सॉल्यूशंस कम ढूंढ पाएंगे। मेंटली टॉर्चर बहुत ज़्यादा होंगे, परेशान परेशान हुए हुए घूमेंगे। चाहे अपने उस गुस्से को, उस परेशानी को आप किसी के साथ में शेयर करने जाएंगे तो जो रिस्पॉन्स मिलना चाहिए है वो भी नहीं मिल पाएगा। अब इसके कारण आपको रुपए पैसों से भी हाथ धोना पड़ सकता है और वहीं पे जो कनेक्शंस हैं आपके लोगों के साथ में, वहाँ पे भी आपको लगेगा कि कुछ रूखापन सा आ गया है, या तो फिर आप रूखा व्यवहार करके वहाँ से निकल जाएंगे। बिना बात के खर्चे करते रहेंगे, जो भी अपने आप को जस्टिफाई करने के लिए या तो फिर अपने आप को खुश करने के लिए आप खर्चे करते नजर आएंगे, खुद के लिए शॉपिंग करते नजर आएंगे। तो इस चीज़ से आज के दिन बचिएगा। कोई भी कलीग है उससे आज झड़कना नहीं है, उससे झगड़ना नहीं है। चाहे कुछ भी हो गई हो, कोई प्रॉब्लम हो गई है, उसको बोलिए मैं इसका जल्दी से जल्दी रिस्पॉन्स करने की कोशिश करता हूं, पर अभी मेरे पास में वर्कलोड ज़्यादा है, तो आप जीत में रह जाएंगे। आज अपने आप को और बेहतर बनाने के लिए, अपने आप को और सपोर्ट देने के लिए, अपने आप के लिए और ज़्यादा बेटर एनवायरनमेंट बनाने के लिए येलो कलर का या ऑरेंज कलर का इस्तेमाल कीजिएगा, ये आपके लिए लकी साबित होंगे। वहीं पे शुभ अंक आज आपके लिए रहेगा नंबर नाइन। अब बात करते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि के लिए आज के दिन राशि भाव के अंदर ही चंद्रमा स्थित है, अष्टक वर्ग में 22 डॉट्स हैं और नक्षत्र तारा साधक का मिल रहा है, जो कि आपको 100% पॉजिटिविटी की तरफ ले जा रहा है। सबसे पहले आज का दिन रुपए पैसों का है, धन बरसेगा। जब ये बोलते हैं ना, तो आज आप ये एक्चुअल में अपने साथ में होता देखेंगे कि जहां से हो वहां से रुपए बटोरने वाला दिन है। भाग्योदय कारक स्थितियां आज के दिन आपके साथ में बन रही है कुंडली में। वहीं पे अच्छे कोइंसिडेंसेस जिसको बोलते हैं वो भी आपके साथ में ज़रूर बीतेंगे। सक्सेस का, एप्रिसिएशन का और ग्रोथ का दिन आज ये मैं आपके लिए बोलूँगा। कोई भी यात्रा करना चाहते हैं घर परिवार के साथ में खास करके, तो बहुत ही अच्छा होगा, मेंटली रिलैक्स होंगे और वहीं पे मेंटली रिलैक्सेशन के साथ में आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा जो फैमिली के साथ में बॉन्डिंग है वो अच्छी हो जाएगी। नींद आज पूरी मिलने वाली है। वहीं पे जो भी संसार के सुख हैं, चाहे घूमने फिरने का है, अच्छे रिजॉर्ट में जाके रहने का है, अच्छे होटल में जाके रहने का है, अच्छा खाना खाना है, तो ये सारे सुख आज आपको ज़रूर मिलेंगे। व्यापारियों के लिए भी आज के दिन बोलूँगा कि कहीं से भी आपके लिए एक परसेंट भी खतरे की घंटी नहीं बजने वाली, तो इस दिन का आज पूरी तरीके से एंजॉयमेंट लीजिएगा। शुभ रंग आज आपके लिए रहेगा ब्राउन, शुभ अंक रहेगा नंबर वन।
अब बात करते हैं कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि के लिए राशि भाव से ट्वेल्थ हाउस में चंद्रमा है, साधक तारा का साथ है और अष्टक वर्ग में 25 डॉट्स हैं। सिचुएशन मिलाकर के 67% आपको सपोर्ट दे रही है, पर यहाँ पे खास तौर पे 67% सपोर्ट के बाद में भी आज संभल करके ज़्यादा रहना है। कोई भी ऐसा काम पहले किया हुआ है जो कि आप नहीं चाहते लोगों के सामने आए, तो आपका जो डर है, आपका जो चेहरा है, वो बता देगा लोगों को कि कुछ ना कुछ तो गड़बड़ हुआ हुआ है। इस बात का खास तौर पे ध्यान रखिएगा। यहीं पे स्वास्थ्य को लेके आज के दिन समस्याएं देखने को मिल सकती है। दूसरे दोस्तों को देख के, उनके अचीवमेंट्स को देख के, उनकी ज़िंदगी को देख के ईर्ष्या भाव जो है वो आज आप में पनपेगा। पर ध्यान रखिएगा, हर किसी की ज़िंदगी अलग है, हर किसी की दौड़ अलग है, तो अपने आप को दूसरे से कंपेयर करके जेलस महसूस करने में अपना दिन मत गवाइएगा। आज बिना बात के खर्चे करते भी नजर आएंगे। खुद को खुश करने के लिए, दूसरों को इंप्रेस करने के लिए आप खर्चे करेंगे और बाद में अपने आप को कोसेंगे कि ऐसा किया तो किया क्यों मैंने, मेरे सिर पे उस वक्त किसने पत्थर मारा था कि मैं इतना भी सोच नहीं पाया। तो इन चीज़ों से थोड़ा संभल करके रहिएगा। यहीं पे आज के दिन घर वालों से, खास तौर पे अगर मैरिड है तो घर वालों से, अपनी वाइफ से, उनके घर वालों से प्रॉब्लम्स ज़्यादा देखने को मिल सकती है और ये प्रॉब्लम्स आपकी वजह से होंगी, इस बात का खास ख्याल रखिएगा। अपने आप को बेहतर करने के लिए, अपने मूड को बेहतर करने के लिए दोस्तों के साथ में उठिएगा, बैठिएगा, आज ज़्यादा बेहतर रहेगा। उनके साथ में चीज़ें शेयर कीजिएगा तो कुछ ऑनेस्ट ओपिनियन, 10 ओपिनियन मिलेगी, उसमें से एक तो ज़रा ऐसी ओपिनियन होगी जो आपको सही दिशा में पुश कर सकती है। शुभ रंग रहेगा आज आपके लिए ब्लू, शुभ अंक रहेगा नंबर 8। अब बात करते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के लिए राशि भाव से आज के दिन 11th house में चंद्रमा स्थित है। प्रतियारी तारा का साथ मिल रहा है और अष्टक वर्ग में 28 डॉट्स हैं। ओवरऑल सिचुएशन मिलके यहाँ पे आज आपके लिए 67% पॉजिटिविटी की बन रही है, पर ओवरऑल आपको आज के दिन पॉजिटिव चीजें ज्यादा नजर आएगी। सबसे पहले जो लिविंग स्टैंडर्ड है, कुछ ऐसा कमाएंगे जिससे कि आज लिविंग स्टैंडर्ड में और ज्यादा सुधार देख सकते हैं। चाहे गाड़ी खरीद ली, या तो फिर ये मान लीजिए कि गाड़ी रिपेयर करवानी थी तो वो रिपेयर करवा सकते हैं आज, और उसके बाद में उसका पूरी तरीके से लुत्फ उठा सकते हैं। अच्छी सेहत आज, आज पूरे दिन आपका साथ देगी। कोई भी परेशानी जो है वो ऐसे लगेगी कि कितनी छोटी और इसको मैं कितना बड़ा पहाड़ बना करके सोच रहा था, ऐसी बार बार फीलिंग आएगी चीज़ों को लेकर के। पर यह तभी होता है जब इंसान अंदर से कॉन्फिडेंट होता है, इस बात को समझिएगा। ये कॉन्फिडेंस जो है इसका हाथ पकड़ करके रहिएगा, आगे भी जो आगे आने वाले दिन है उसमें भी आपकी बहुत ज़्यादा सहायता हो सकती है। कोई भी ऐसे मामले थे, जुडिशियरी के मामले थे या तो फिर प्रॉपर्टी के, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी के मामले थे, तो उसमें आज कॉम्प्रोमाइज़ की सिचुएशन ज़्यादा बन सकती है कि अच्छे से टेबल पे बैठ करके बात करके कोई बीच का रास्ता निकाला जा सके। जो भी काम करेंगे उसमें आज सफलता ज़रूर मिलेगी। और कोई भी ऐसे काम है जो अटके हुए हैं तो उसमें भी पहला कदम आप ले लीजिएगा, तो अपने आप आगे की जो रेसिंग है तो उससे अपने आप आगे का जो हाईवे है वो खुला मिलेगा। उसके बाद में आप वहाँ पे गाड़ी ज़ोर से चलाइए, यानी कि ज़िंदगी की गाड़ी को ज़ोर से चलाइएगा, ये बात समझिएगा। जो भी प्रॉब्लम्स है वो अपने आप आसपास में से उड़ती हुई नज़र चली जाएगी।
शुभ रंग रहेगा आज आपके लिए ग्रीन, शुभ अंक रहेगा नंबर चार। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। कल मेरे पिताजी ने आपको व्यवसाय निर्धारण के विशेष सूत्र बतलाए थे और आज मैं आपको ग्रहों की युति से कौन-कौन से व्यवसाय आप कर सकते हैं वो बतलाने जा रहा हूं। तो सबसे पहले व्यवसाय के योगों के बारे में बात करते हैं। तो 21 से 35 वर्ष की जो आयु है, इसमें यदि आप दशमेश योगकारक ग्रह या राजयोग निर्मित होने वाले ग्रहों की दशा प्राप्त होती है तो व्यक्ति किसी बड़े व्यापार का कार्यभार संभालता है। अग्नि तत्व राशियों में अधिक ग्रह होने पर भी व्यक्ति नौकरी की जगह व्यापार में रुचि लेता है। इसके बाद में नवमेश का दशमेश से और द्वितीयेश का एकादश से संबंध हो तो व्यक्ति को व्यापार में सफलता बहुत ज्यादा मिलती है। इसके बाद में योग आता है त्रिकोण का स्वामी अगर केंद्र में हो या केंद्र का स्वामी त्रिकोण में हो या शनि उच्चस्थ होकर दशम भाव में हो तो व्यक्ति इंडस्ट्रियलिस्ट बनता है, बड़ा व्यापार करता है या तो फिर कोई इंडस्ट्री में इन्वॉल्व होता है। व्यापार का कारक ग्रह बुध यदि उच्चस्थ होकर सप्तम भाव में स्थित हो तो व्यक्ति बड़े पैमाने पर व्यापार करता है। बुध का धनेश, एकादशेश और सप्तमेश से संबंध हो तो व्यक्ति को व्यापार में लेकर जरूर जाता है। चाहे वो जॉब करता है तो जॉब में डिससेटिस्फैक्शन की वजह से भी वो फिर से बिजनेस में आ सकता है। इसके बाद में आती है चंद्र युति और व्यवसाय। ऐसे व्यक्ति धनी और सुखी देखे जाएंगे, उनको सरकार से लाभ मिलता है। शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े व्यक्ति भी इसी श्रेणी में आपको पाए जाएंगे। मंगल युति फलस्वरूप प्रायः ऐसे व्यक्ति वो कार्य करते हैं यहां पर साहस की आवश्यकता पड़ती है। ऐसे व्यवसाय जहां पर आग, चीरफाड़, शस्त्र इन सबसे संबंध हो तो ट्रेन, इंजन के ड्राइवर या होटलों के रसोइयों के भी इसी श्रेणी में आते हैं। बुध युति फलस्वरूप ऐसे व्यक्ति व्यापार द्वारा या फिर कला के द्वारा शिक्षा के क्षेत्र से या फिर अपनी बुद्धि द्वारा धन कमाते हैं। बुध यदि आत्मकारक ग्रह हो तो वह उच्च पद पाता है, यानी कि अच्छी प्रमोशन पाता है, अच्छी पोजीशन पाता है। कई आईएएस हुए, इंजीनियर्स हुए, डॉक्टर्स हुए, बड़े-बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हुए, उनकी कुंडलियों में ये देखा गया है, एक कॉमन फैक्टर ये देखा गया है कि बुध ही आत्मकारक ग्रह बना हुआ है। इसके बाद में आती है गुरु युति फल की। ऐसे व्यक्ति धार्मिक प्रवृत्ति के होते हैं, इन्हें वेद शास्त्रों का ज्ञान होता है। कई वकील, जज, प्रोफेसर और ऐसे ही जो प्रोफेशंस हैं उनकी कुंडली में ये देखा गया है कि इन्हीं तरफ उनको लेके जाता है। यदि गुरु के साथ युति हो तो व्यक्ति उच्च पद पाता है, यानी कि जिस फील्ड में है वहां पे बहुत ऊंचे ओहदे तक पहुंच पाता है।
विद्या द्वारा या फाइनेंस द्वारा धन कमाता है। कई बैंक और चार्टेड अकाउंटेंट की कुंडली में यह योग आपको प्रबल मिलेगा। इसके बाद में बात आती है शुक्र युति की और व्यवसाय की। ऐसे व्यक्ति बड़े अफसर, कलाकार या राजनीतिज्ञ होते हैं। इन व्यक्तियों का महिलाओं से संबंध होता है, यानी कि बहुत ही अच्छी बोलचाल होती है और अच्छी ट्यूनिंग होती है। यहाँ पे इसको गलत सेंस में मत लीजिएगा कि एक से ज़्यादा अधिक लोगों से या तो फिर एक से ज़्यादा अधिक महिलाओं से संबंध बनाते हैं, वो नहीं बोल रहा हूँ। एक से ज़्यादा अधिक मेजरली जो उनके फ्रेंड सर्कल में आप देखेंगे या जिनसे सबसे ज़्यादा क्लोज उनको पाएंगे तो वो महिलाएं होंगी। शनि युति फलस्वरूप ऐसे व्यक्ति अपने क्षेत्र में उच्च स्थान बहुत ही जल्दी पाते हैं। ऐसे व्यक्ति यदि व्यापारी होते हैं तो बहुत बड़े उद्योगपति के रूप में सामने आते हैं। अगर राइटर होते या तो फिर बहुत प्रसिद्ध पोएट होते हैं ऐसे लोग। कई वैज्ञानिक साइंटिस्ट भी जो हैं वो इसी श्रेणी में देखे गए हैं। अब आती है बात राहु की और केतु की युति की। तो यह व्यक्ति प्राय व्यापार करते पाए गए हैं। ऐसे व्यक्ति बुरे कामों द्वारा धन कमाते हैं, यानी कि लैंड माफिया जिसे बोल सकते हैं या तो फिर गुंडागर्दी जिसे बोल सकते हैं, कलेक्शन का काम जो बोल सकते हैं, हफ्ता वसूली जो करते हैं, वो इस श्रेणी में सबसे ज़्यादा देखे गए। झूठ बोल के चोरी करके जो कमाते हैं वो यहाँ पे ऐसे देखे जाते हैं। आपको मेजरली रसायन जो हुए, जहरीले पदार्थ हुए, या तो फिर आप बोल सकते हैं जो शराब की भट्टी चलाते हैं, ऐसे लोग आपको यहाँ पे ज़रूर देखने को मिलेंगे। अब इसके आगे और जो है और जो ग्रह योग बनेंगे और जो युति होगी उसके बारे में कल के एपिसोड में आपको बतलाऊंगा। तब तक एक बार अपनी कुंडली अपने सामने खोलिए और देखिए जो मैं आपको बता रहा हूं आपकी कुंडली में क्या योग बन रहा है, और अगर बन रहा है तो फिर आपकी कुंडली में भी कुछ बहुत ही बड़ा छुपा हो सकता है, आप खुद अपने आप उसे पहचान सकते हैं। आशा करता हूं आपको मेरा यह प्रयास पसंद आएगा। आपका जो सपोर्ट है, आपका जो प्यार है इस चैनल को लेके, मेरे पिताजी को लेके और मुझको लेके, वो बस ऐसे ही बना रहे और बढ़ता ही रहे। इसी कामना के साथ में फिर से बस भगवान से एक ही प्रार्थना करता हूं कि आप, आपका परिवार सुखी रहे, संपन्न रहे, स्वस्थ रहे और घर में जो बड़े हैं, बूढ़े हैं, उनका साथ और आशीर्वाद हमेशा प्राप्त करता रहे। जय श्री राम एवं जय हिंद।